जैसा कि हम सभी जानते हैं कि शरीर में खोन की कमी की वज़े से डेर सारी बिमारियों के पनपने का खत्रा रहता है। जब खोन बहुत ज्यादा कम हो जाता है तो इसकी वज़े से इंसान की मौत तक हो जाती है। अब सवाल ये है कि आदमी को कैसे पता चलता है कि उसके शरीर में खोन की कमी है। ग्यान टीवी पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तो आज आप इस वीडियो में न सिर्फ खोन की कमी के लक्षन के बारे में जानेंगे, बलकि हम आपको शरीर के खोन के इसतर को मेंटेन रखने का तरीका भी बताएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तो शरीर में तीन तरह के बलड सेल्स मौझूद होते हैं। रेड बलड सेल्स, वाइट बलड सेल्स और प्लेटलेट्स। शरीर के लिए ये तीनों ही बहुत इंपॉर्टन्ट है। अगर हम RBC यानि रेड बलड सेल्स की बात करें तो इसका निर्माण आइरन से होता है। ये हिमोगलोबिन बनाने का काम भी करता है। हमोगलोबिन एक तरह का प्रोटीन है जो न सर्फ रेड बलड सेल्स को बढ़ाने में मदद करता है बलकि हमारी शरीर के सभी अंगों तक ऑक्सिजन पहुचाने का काम भी करता है। यही वज़ा है कि जब शरीर में हिमोगलोबिन नॉर्मल रेंज से कम होता है तो तमाम तरह की दिक्कतें शुरू हो जाती है। अब सवाल ये है कि हिमोगलोबिन की नॉर्मल रेंज क्या है। महिलाओं में 12 और पुरुषों में 13 ग्राम से कम हेमोगलोबीन होने पर इसे खोन की कमी के रूप में कंसीडर किया जाता है शरीर में खोन कम होने पर बहुत से लोग इसे हलके मिलेते हैं जो सही नहीं है खोन की कमी होने पर आक्सिजन शरीर के सभी अंगों तक ठीक से नहीं पहुँच पाता जिसकी वज़े से हार्ट की प्रॉब्लम हो सकती है जब बलड हार्ट के मसल्स तक ठीक से नहीं पहुँच पाता है तो ये धीरे-धीरे कमजोर हो जाते हैं ऐसे में हार्ट अटैक का खत्रा काफी हद तक बढ़ जाता है। बलड का रिलेशनसिप दिल के साथ ही नहीं है, बलकि दिमाग के साथ भी है। और यही वज़ा है कि जब खोन नॉर्मल रेंज से काफी कम हो जाता है, तो हमारे दिमाग की कारिशाली प्रभावित होने लगती है। ये बात अच्छी तरह समझ लेना चाहिए कि अगर बलड की सप्लाई प्रभावित हो रही है, तो इसकी वज़र से डेप्रेशन की समस्या बढ़ सकती है। व्यवहार में चिर्चिरापन और यादाश्ट में कमी की शिकायत भी अकसर बढ़ जाती है। इसी तरह दूसरे कई मानसिक रोग भी आपको अपनी चपेट में ले सकते हैं। अगर हम महिलाओं की बात करें, तो उनमें खोन की कमी की शिकायत आमतौफर ज्यादा रहती है। खास कर प्रिग्निंसी के दौरान, ये समस्या काफी हद तक बढ़ जाती है। खोन कम होने का असर न सर्फ महिलाओं की शरीर पर पड़ता है, बलकि गर्भ में पल रहे शिशु भी इससे प्रभावित होते हैं। हेल्थ एक्सपोर्ट्स की मताबिक, खोन की कमी होने पर बच्चे अकसर कमजोर पैदा होते हैं। उनका मानसिक विकास भी ठीक से नहीं हो पाता है। दोस्तो अब हम आपको खोन की कमी के धेर सारे कारण भी बता देते हैं। मुख्य कारणों की बात करें, तो इसमें गलत खानपान शामिल है। जब हम ऐसे भोजन का सेवन करते हैं, जिन में पोशक तत्वों की कमी होती है, तो इसकी वज़े से हेमोगलोबिन तेजी से कम होने लगता है। डॉक्टरों के मुताबिक शरीर को वाइटमिन B12, फॉलिक एसिड और आईरन जैसे पोशक तत्वों की जरूरत होती है। जब इस तरह के एलिमेंट्स भरपूर मात्रा में शरीर के अंदर नहीं पहुँच पाते, तो खोन की कमी की समस्या बढ़ जाती है। खासकर महिलाओं के लिए हेमोग्लोबिन को मिंटेन रखपाना काफे मुश्किल होता है। चूंकि पीरियड के दौरान खोन बड़ी मात्रा में शरीर से निकल जाता है। इसलिए ये उनके लिए एक कॉमन प्रॉब्लम है। आम तोर पर ये देखा गया है कि महिलाओं में 40 साल की उम्र के बाद आईरन और वाइटमिन B12 की कमी हो जाती है। जिसका असर हिमोग्लोबिन पर पढ़ना लाजमी है। अगर कोई व्यक्ती लंबे समय से किसी बीमारी से पीडित है, तो इस कंडिशन में भी खोन की कमी हो जाती है। खासकर कैंसर, बोन मैरो डिजीज, किडनी और लिवर की बीमारियों के दारान शरीर में अकसर खोन की कमी हो जाती है। ये एक तरह की जैनेटिक प्रॉब्लम भी है। अगर परिवार में, खासकर माता पिता में खोन की कमी की समस्या हो रही है, तो ये बेटे या बेटियों को भी हो सकती है। कमजोर डाइजेशन सिस्टम के कारण भी शरीर में खोन की कमी हो जाती है। जब पाचन तंत्र कमजोर होता है, तो ये खाने में मौजूद पोशक तत्वों को ठीक से अब्जॉब नहीं कर पाता, जिसके वज़े से हिमोगलोबिन कम होने लगता है। इस तरह के कई कारण ह जो शरीर में खोन की मातरा को रिड्यूस करने का काम करते हैं। दोस्तों जैसा कि आप खोन की कमी के कारण जान गए हैं, इसलिए अब आपको इसके सिम्टम्स यानि लक्षन के बारे में भी बता देते हैं। अगर आपको समय पर नीन नहीं आ रही है, तो ये बॉड़ी मे भरपूर नीन्द नहीं आती, यानि थोड़ी थोड़ी सी देर में उसकी नीन्द तूटती है, तो इसे भी खोन की कमी के साथ जोड़ कर देखा जाता है। इसी तरह अगर आपके नाखोन कमजोर हैं या फिर बार-बार तूट जाते हैं, तो आपको एनिमिया या खोन की प दिखा जाता है। आम तोर पर आखे तभी पीली पड़ती है जब ज्वाइंडिस यानि पीलिया के असरात हों। लेकिन अगर पीलिया नहीं है तो फिर समझा जाना चाहिए कि बाड़ी में खोन की कमी है। आखों के नीचे डाक सरकल यानि काले निशान पड़ जाते हैं त लیکिन अगर आप भरपूर नीन ले रहे हैं, इसके बाद भी आखों के नीचे ब्लाक लियर नजर आ रहे हैं तो इस पर ध्यान देने की जरूरत है। यानि ये खोन की कमी के सिम्टम्स हो सकते हैं। अगर हम बालों के जड़ने की बात करें तो इसकी कई वजहें हो सकती हैं बावजुद इसके खोन की कमी के कारण भी बाल जड़ते हैं या फिर इन में रूखा पना जाता है। इसलिए अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो आप इसे नजर अंदाज न करें। ये खोन की कमी के लक्षन हो सकते हैं। इसलिए अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो आप इसकी जाच करा सकते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि शरीर पर मौजूद जखम यानि गाव के जल्दी न भरने को भी खोन की कमी के रूप में देखा जाता है। ये प्रॉब्लम डाइबिटीज के दारान भी होती है जी हाँ शुगर लेवल बढ़ने की वज़े से शरीर पर मौजूद मामूली चोटे भी जल्दी ठीक नहीं होती। अगर आपके गाव जल्दी ठीक नहीं हो रहे हैं तो इस कंडिशन में बलड और डाइबिटीज दोनों की जाच करा लेना चाहिए। अब सवाल ये है कि अ हरेलू नुस्खे भी अपना सकते हैं। जी हाँ जीरा पानी का सेवन करने से शरीर में खोन की मातरा तेजी से बढ़ती है। जोकि जीरा में आइरन बड़ी मातरा में मौजूद होता है। इसलिए से खोन बढ़ाने के लिए बहुत उपयोगी माना जाता है। आप एक अंदर और सेव जैसे फल भी खोन बढ़ाने के लिए बहुत उपयोगी माने जाते हैं। क्योंकि इनके अंदर भी आईरन भरपूर मातरा में मौजूद होता है। तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि आपको ये वीडियो भी पसंद आया होगा। इसलिए से लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। ऐसा करने से आप हमारे अगले वीडियो के नोटिफिकेशन को मिस कर देंगे। हमारा उद्देश ये आपको जागरुक करना है। इसलिए हम इस तरह के वीडियो लगातार बना रहे हैं। आप कॉमेंट बॉक्स मे अपनी राह जरूर लिखें। हमारी टीम को इससे मोटिवेशन मिलता है।